देखिए अब जरा क्वेश्चन का डिजाइन चेंज हुआ है, ठीक है। अब कुछ डिविजिबिलिटी वाले क्वेश्चन हैं, इनका एक कंसेप्ट है, मैं कोशिश करूंगा कंसेप्ट समझ में आ जाए। ये कहते हैं पी एन एक, भाई इसका नाम कुछ देना पड़ेगा ना, तो ये चूंकि एक पॉलिनॉमियल है, एक बहुपद है, तो इसको पी एन मान लिया, n n plus one n plus five, तो ये कह रहे हैं मल्टीपल ऑफ थ्री है ये, मतलब ये थ्री से डिविजिबल है एन की हर वैल्यू के लिए। तो देखिए स्टेप वन में क्या करना है आपको, स्टेप वन में करेंगे for n is equal to one, लिखो जरा एन को वन, तो यहाँ इसका नाम तो पी वन हो गया, ये आएगा one, one plus one, one plus five, तो आएगा two into six is equal to twelve. अब बताओ ये थ्री का मल्टीपल है कि नहीं है, ये थ्री से डिविजिबल है कि नहीं है, तो आप लिखेंगे is multiple of three, is multiple of three, ये थ्री से डिवाइड हो रहा है, ठीक। अच्छा स्टेप टू में क्या करना होता है, स्टेप टू में हमको, हमें मान लेते हैं कि n की एक जनरल वैल्यू है k और k पर ये थ्री का मल्टीपल है। Let for n is equal to k it is multiple of three, मतलब अगर n को k लिख दें, जिसका कि नाम हम पी के लिख देंगे, मतलब पी के नाम नहीं लिख रहे हैं, नाम हम पी के लिख रहे हैं, ठीक है, हाँ तो गलत वर्ड ना समझिएगा। तो आएगा k, k plus one, k plus five. अगर थ्री का मल्टीपल है मतलब क्या हुआ, ये तीन के के टेबल में आएगा ना, three into one, three into two, three into three, तो यानी कि ये कुछ थ्री इंटू लैम्डा टाइप का आएगा नहीं आएगा, थ्री इंटू कोई नंबर, भाई मान लीजिए पच्चीस ये फिफ्टी बना जाता तो थ्री इंटू किससे करता सेवनटीन, तो सेवनटीन होता, ठीक है। तो हमने कहा थ्री इंटू लैम्डा है, इसका इस्तेमाल हमको भी करना पड़ेगा, ठीक है। अब हमको ये दिखाना है कि n is equal to k plus one जब रखेंगे इसके जस्ट बाद की वैल्यू, तो ये थ्री का मल्टीपल होगा कि नहीं होगा, वही आपकी जो टेस्टिंग है फाइनल टेस्टिंग है। तो स्टेप थ्री देखिए जो हमें करना है, step three for n is equal to k plus one, ये ध्यान रखिए ये रिजल्ट हमको यूज करना है, ठीक है। अब जरा n को k प्लस वन लिखिए तो ये आएगा p k plus one is equal to, ये तो नाम केवल दे रहे हैं, ये नहीं कहना यहाँ भी इक्वल यहाँ भी इक्वल, ये मतलब ये तो नाम देने का तरीका है, आप चाहो तो इसको स्लैश ऐसे कर सकते हो, हैं, ऐसे आइजन लगा सकते हो, उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये क्या आएगा, ये k प्लस वन आएगा, ये k प्लस वन करोगे तो k प्लस टू आएगा, इसमें k प्लस वन करोगे तो k प्लस सिक्स आएगा। अब आपको ये रिजल्ट कहीं से खोज के लाना है। देखो इसको मैं देखता हूँ, देखिए आपको ये चीज़ चाहिए ना, हमने के के प्लस वन लिखा रहने दिया, ये जो के प्लस टू था ना, इसको के प्लस वन चाहिए हमको, तो मैंने इसको के प्लस वन अलग कर दिया, वन अलग कर दिया। जो के प्लस सिक्स था, थोड़ा के ज़्यादा दुबला बन गया है यहाँ पर, इसको ज़्यादा सेहतमंद कर दो, इसको के प्लस फाइव प्लस वन कर दिया, कोई दिक्कत नो दिक्कत, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट ये थी। अब देखो हमने इस के का मल्टीप्लाई पूरे के प्लस वन से किया, क्योंकि ये पूरा ब्रैकेट हमको एक साथ चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। के का मल्टीप्लाई के प्लस वन से किया, फिर के का मल्टीप्लाई वन से किया तो के आ गया, फिर वन का मल्टीप्लाई के प्लस वन से किया तो के प्लस वन आ गया, वन का मल्टीप्लाई वन से किया, समझ में आ गई बात। अब देखो इस पूरे का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, पहले पहले इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लीजिएगा, इसको ना खोल देना, ये एक साथ चाहिए, इसको डिस्टर्ब ना करना, क्योंकि ये सब ड्रामा करने के लिए ही हमने ड्रामा किया है। के प्लस वन प्लस ये टू के आएगा प्लस टू आएगा, और ये दूसरे ब्रैकेट में है के प्लस फाइव प्लस वन, ठीक है। ये ध्यान रखिए के के प्लस वन के प्लस फाइव को थ्री लैम्डा लिखना है, फिलहाल इसको हम रब कर देते हैं। <clears throat> अब देखो इस के के प्लस वन को पूरा का पूरा ब्रैकेट मल्टीप्लाई किसके साथ कर दें, के प्लस फाइव से, तो ये हो जाएगा के के plus one into के प्लस फाइव चलेगा, प्लस इस के के प्लस वन का मल्टीप्लाई वन से कर दें तो आएगा plus के into के प्लस वन प्लस इस टू के का मल्टीप्लाई इससे कर देना, अब ब्रैकेट खोल दीजिएगा तो टू के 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 साथ आएगा तो टू के स्क्वायर आएगा प्लस टेन के आएगा प्लस टू के आएगा, फिर वन का टू का मल्टीप्लाई के से करेंगे तो प्लस का टू के आएगा प्लस का टेन आएगा प्लस का टू आएगा। हमको ये रिजल्ट चाहिए था एक साथ, तो हम ये खोज के ले आए। अब देखो ध्यान से, ये तो पूरा क्या हो गया थ्री लैम्डा, मैंने इसको फिलहाल वहाँ से जो सेकेंड इक्वेशन था वहाँ से चुरा लिया, प्लस अब ब्रैकेट पूरा खोल दो तो आएगा के स्क्वायर प्लस के प्लस, अब थोड़ा कैलकुलेट कर लो, ये टू के स्क्वायर लिख दो plus ten plus two twelve fourteen plus fourteen के प्लस ट्वेल्व। अब देखो ध्यान से, ये थ्री लैम्डा है plus के square plus two के स्क्वायर, और कैलकुलेशन सिंपल मैथमेटिकल हो रहा है, ये ब्रैकेट एक साथ चाहिए तो इसको एक साथ ले आए, और कोई दिक्कत नहीं, सिंपली ओपन कर रहे हो आप, अपने आप आ जाएगा। तो ये आएगा थ्री के स्क्वायर प्लस फोर्टीन प्लस वन तो फिफ्टीन के प्लस ट्वेल्व। अब पूरे से थ्री कॉमन दिख रहा है आपको, तो यहाँ आएगा लैम्डा, यहाँ से थ्री कॉमन लिया तो के स्क्वायर, यहाँ थ्री कॉमन लिया तो फाइव के प्लस फोर। अब बताओ थ्री इंटू समथिंग ये है ना भाई, कोई कोई नंबर आएगा ना, ये वन टू थ्री फोर पचास साठ सत्तर, तो is divisible by is also multiple of three, multiple of three. यही तो आपको प्रूफ करना था ना, ये थ्री का मल्टीपल होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ आर डी का क्वेश्चन नंबर 24।